दुनिया में कही ऐसी जगए मौझूद है जो हमें पूरी तरह से चौका देती है जिनके बारे में जानकर हम आश्यरे में ही पढ़ जाते हैं और आज हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया के 5 सबसे खतरनाक जगव के बारे में जहां जाने का मतलब है अपनी मौद को गले लगाना और लोग इन जगव की तुन्ना नर्ग से भी करते हैं वैसे तो दुनिया में बहुत सारी जगव है जहां जाना खत्रे से खाली नहीं है लेकिन कहा जाता है कि इन जगव उपर जाने के पाथ इंसान के वापस आने की कोई भी गैरेंटी नहीं होती इन स्थानों प पढ़कर पूल है जिनमें से कुछ तो बेदी खुब सुरत और कुछ तो बेदी खतरनाग दोस्तों चायना वालों को पता नहीं क्या सोख चड़ता रहता है जो हर बार कुछ नया और खौफनाग फूल बना लेते हैं आपने चायना के इस खांस वाले बिरिज के बारे में जरूर सुना होगा जिसमें चलते हुए और किसी की फढ़ जाती है पर आजम आपके लिए उससे भी खतरनाग फूल ढूंड के लेके आया है चायना के इस पूल की उंचाई 200 मीटर है इस पूल पर चलकर लोग अपने डर को मात देते हैं व्यासे तो इस पूल पर चलने वा किसी स्वर्ख से कम नहीं लगता है लेकिन ये दुनिया की सबसे खतरनाग जगों में से एक है और जी स्वर्ख जैसी दिखने वाली जगह को खतरनाग बनाता है वह यहां का मौसन यहां पर रहना तो दूर आप यहां पर ठीक से खड़े भी नहीं रह सकते इस वीडियो को सबस्क्राइद दिखकर आप यह अंदाजा जरूर लगा सकते हो कि यहां पर कितने कड़ागी की ठंड पड़ी होगी यहां पर इतनी ज्यादा तेज हवाई चलती है कि एक वेक्ति यहां पर सीठे-सिदे खड़ा भी नहीं रह सकता यहां पर बर्फबारी कूरे साल बर्फ पारी होती ही रहती है जिससे ही खूब सुरत नजारा किसी स्वर्ग से कम नहीं लगता वैसे तो यहां सबसे देज चलने वाली हवा जो रेकोड हुई थी वो है 370 किलोमेटर प्रति घंटे की जो की सन 1934 में रेकोड की गई थी और सायद आपको पता ना हो पर यहां पर लोग जो की आम लोग नहीं बल्कि research करने वाले लोग ही रहते हैं यानि कि आ सिर्फ scientist या नि हमारे एरब्ली जैसे लोग ही रहते हैं और यहां के पहाड इतनी उंचे है कि यहां पर चढ़ना मतलब Mount Everest पर चढ़ने के बराबर है स्पैन के एक साहर पेपलावडा में मनाय जाने वाला है फेस्टिवल दुनिया पर में ट्यूरिस्ट को अपनी ओर एक त्रक करने पर मजबूर करता है हर साल लाकों लोग इस फेस्टिवल में इससा लेने के लिए आते हैं इस festival में 6-10 खुंखर सांडों को रोड पर खुला छोड़ दिया जाता है और इस रोड पर 1000 लोग मौजूद होते हैं और यह लोग ब्यालों के आगे तोड़ते हैं और बचने की कोशिस करते हैं इस खेल में 1000 लोग जक्मी होते हैं और कई लोग तो अपनी जान से भी हाथ दो बैठते हैं नंबर टू स्टेरवे टू हावन हावाई हावाई में मौजूद है सीडिया एडवेंचर्स के सौकिन लोगों के लिए यह जगा फूल एडवेंचर्स में भरी हुई है यह सीडिया समूद्र के तड़ से करीब 2900 मीटर उपर है जिसमें तकरीबं 3000 सीडिया मौ ढंटे हैं इं सीडिय की सबसे खत्रमक बाद इस पाहड की चोटी के किनरे बना यह जुला इस मॉत के जुले को जुलना पसंद करते हैं 2017 में एक 29 साल का लड़गा इन सीडियों पर चड़ते चड़ते मौत के मौ में चला गया था और उसके बाद इस जुले पर जुलते हुए एक लड़की गिर कर मर गई थी पर फिर भी यहाँ पर लोग इस मौत की शेयर करने वाले जुले पर जुला खाये बिना वापस जाना प एड्वेंचर 3 के शौकिन लोग इस खतरनाग गेम को बहदी पसंद करते हैं यह जम भी बेस जम के जैसा ही है यह ड्रोन आराम से 220 पाउंड के वेक्ति को उठा सकता है इसलिए इसे ड्रोन जम का नाम दिया गया है यहाँ पर जम करने पर यहाँ की पहाडियों का पेहद ही इस अनों के एड्वेंचर स्पोर्ट के लिए एक लाइक तो पंता है तो दोस्तों यह थी तुनिया की कुछ सबसे खतरनाक ट्यूरिस्ट डेस्टिमेशन अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक शेर और नहीं हो तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब करना नाबूले